क्या आप जानते हैं कि सूर्य पुत्र शनी देव आपके जीवन में कैसे एहम भूमिका निभाते हैं? शनी देव की कृपा से न केवल भक्तों को कई संकटों से मुक्ती मिलती है, बल्कि आर्थिक समस्याओं से भी छुटकारा मिलता है। आज हम आपको बताएंगे कि शनी देव की वक्री चाल से आपकी राशी पर क्या असर पड़ेगा। आइए जानते हैं कि कौन सी राशियों के लिए शनी की उल्टी चाल लापकारी होगी और कौन सी राशियों को सावधान रहने की जरूरत है। जोतिशाचार्य पंडित सुरेश शास्त्री ने बताया है कि वर्तमान में शनी देव कुंब राशी में हैं और वे इस राशी में शनीवार देर रात वक्री हो रहे हैं। पंद्रह नवंबर तक शनी देव उल्टी चाल चलेंगे। इस बदलाव का असर कुछ राशियों के लिए बेहत लापकारी होगा जबकि कुछ के लिए कश्टकारी साबित हो सकता है। चलिए जानते हैं आपकी राशी पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। मेश मेश राशी के जातकों के पारिवारिक सुक और वैभव में व्रिद्धी होगी। आर्थिक उन्नती के रास्ते खुलेंगे और स्थिती मजबूत होगी। व्रिशब, व्रिशब राशी के जातकों के मानसमान में वृद्धी होगी, साथ ही भाईयों का भी साथ मिलेगा, जिससे आपकी ताकत बढ़ेगी, मिथुन, मिथुन राशी के जातकों के लिए आर्थिक लाब के योग बन रहे हैं, आर्थिक परियोजनाओं में विशेश ल और कहीं रुका हुआ पैसा आएगा परिवार की सला से लिए गए फैसले अच्छे साबित होंगे सफलता आपके कदम चुमेगी बस अपनी वानी पर सयम रखना होगा धनू कार्यस्थल पर आपका दब्दबा बढ़ेगा आप अपने साथियों और वरिष्टों को इंप्रेस करने में काम्याब होंगे प्रेम प्रसंद में लाब मिलेगा और परिवार के साथ सुख शांती से समय बिताने का मौका मिलेगा कुम्ब कुम्ब राशी के जातकों के सभी अठके काम पूरे होंगे धन के योग बनेंगे और परिवार में खुशाली का माहौल रहेगा सयम से काम लेंगे तो सभी काम पूरे होंगे नौकरी और बिजनेस में भी लाब होगा मीन इस दौरान दुश्मनों को हराने का मौका मिलेगा विदेश से जुड़े काम पूरे होने के योग बन रहे हैं आप शत्रों पर हावी रहेंगे और उनकी हर चाल काटने में काम्याब रहें लोकल 18 के लिए जालोर से सोनाली भाटी की रिपोर्ट इस विडियो में दी गई जानकारी जियोतिशाचार्य अनुसार है लोकल 18 इसकी पुष्टी नहीं करता है